Good morning to all of you. सभी स्टूडेंट्स को नमस्कार बेटा। uh, इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ uh, कुछ महत्वपूर्ण चीज़ें हैं जिनको लेकर के डिस्कस करने वाला हूं। और बेसिकली टारगेट यहाँ पर ये रहेगा कि uh, इस सत्र में कुछ चीज़ें हैं जो चेंज हुई हैं फर्स्ट ईयर वाले बच्चों के लिए। तो सेमेस्टर में आप लोगों के प्रैक्टिकल किस किस सब्जेक्ट में होंगे और Mid Term असाइनमेंट और प्रैक्टिकल में क्या अंतर है, इसको लेकर के हम लोग इस पूरे वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो कुछ चीज़ें हैं जिनको मैं लेकर डिस्कस करूंगा। इसके अलावा आर्ट्स में किस किस विषय में प्रैक्टिकल होते हैं, तो जो मेन मेन एग्ज़ाम है यहाँ पर, मेन एग्ज़ाम 2024 है, चाहे वो सेमेस्टर की है चाहे वो किसी की भी है, उसको लेकर के पूरा डिस्कशन है। इसके अलावा जो अनिवार्य विषय है ना, उसको लेकर के डिस्कस हम लोग करेंगे कि इस बार कंपलसरी पेपर की स्थिति क्या है। इसके बाद हम लोग धीरे धीरे जो है शुरू करेंगे इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस की सीरीज़, और उसे आज शाम से हम लोग डिस्कस करना शुरू करेंगे। और मैंने पहले भी कहा है कि यदि आपको इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस की सीरीज़ चाहिए तो आप पहले जो है मेरे साथ जो पेपर आपके साथ प्रीवियस ईयर के आपके पास मौजूद है उसको आप मेरे साथ शेयर कीजिए, पीडीएफ बना करके, नॉर्मल में नहीं दीजिए, पीडीएफ बना करके दोगे तो डेफिनेटली मैं आप लोगों के साथ उसे साझा करूँगा। देखिए, मैं आपको सीरीज वाइज बताऊंगा और ये first year, second year, third year तीनों के हिसाब से है, तो सारे बच्चे देखेंगे। फर्स्ट ईयर, सेकंड ईयर और थर्ड ईयर वाले सभी स्टूडेंट्स के लिए उतना ही यूजफुल है ये। और चूँकि प्रैक्टिकल की सारी डिटेल्स हैं इसमें कि कौन सी सब्जेक्ट में प्रैक्टिकल होगा, किस में नहीं होगा, किस क्लास में होगा, किस में नहीं होगा। देखिए, बीएससी में सब सब्जेक्ट में होता है, तो बीएससी वाले बच्चों को यहाँ पर कुछ करना ही नहीं है। उनके फर्स्ट, सेकंड और थर्ड तीनों साल में प्रैक्टिकल है। बीकॉम वाले बच्चों की यदि हम लोग बात करें तो बीकॉम में सिर्फ Mid Term और असाइनमेंट है, Mid Term और असाइनमेंट है, और ये सिर्फ फर्स्ट ईयर के हैं। सेकंड ईयर और थर्ड ईयर में कुछ नहीं है, डायरेक्ट पेपर होंगे सेकंड ईयर और थर्ड ईयर में डायरेक्ट पेपर होंगे। तो ये तो बीएससी की स्थिति हो गई। अब हम लोग बात करेंगे बीए की। अब मैं शुरुआत बीए से ही करूँगा। तो बीए फर्स्ट ईयर की हम लोग पहले बात कर लेते हैं, सॉरी बीए फर्स्ट ईयर की हम लोग बात करेंगे। चूँकि बीए फर्स्ट ईयर जो है हमारे लिए प्राथमिकता पे इसलिए है क्योंकि बीए फर्स्ट ईयर के प्राइवेट और रेगुलर सब में इस बार सेमेस्टर है। फिर हम लोग सेकंड ईयर और थर्ड ईयर की बात करेंगे, इसी वीडियो में करेंगे। तो ये पूरा वीडियो है जिसमें मैं प्रैक्टिकल के बारे में और एक अनिवार्य विषय के बारे में बताने वाला हूँ। कंपलसरी सब्जेक्ट जो है वो कैसे आपको ऑप्ट करना है, अनिवार्य विषय। और यहाँ पर प्राइवेट ऑब्लिक रेगुलर की हम लोग बात कर रहे हैं बीए पार्ट फर्स्ट में। देखिए, कुछ सब्जेक्ट तो ऐसे हैं जिसमें प्रैक्टिकल होता ही होता है। यदि हम देखिए, एक तो Mid Term अलग है, ये आप लोग ध्यान रखें, Mid Term अलग है, ये सिर्फ रेगुलर बच्चों के लिए है। असाइनमेंट और Mid Term दोनों अलग हैं, असाइनमेंट घर से बना करके लाने हैं, ये सिर्फ ये प्राइवेट और रेगुलर दोनों के लिए, प्राइवेट के बच्चों के एग्जाम फॉर्म भरने के बाद होंगे, रेगुलर के ऑलरेडी हो चुके हैं, जिनके छूट गए उनको बाद में ले लिया जाएगा। कॉलेज के टच में रहें रेगुलर बच्चे। प्रैक्टिकल क्या है? प्रैक्टिकल आपके एग्जाम के बाद होंगे। किस किस विषय में है? देखिए, भूगोल में आपके प्रैक्टिकल है और ये Mid Term और असाइनमेंट के अलावा है। इसके अलावा आपके संगीत यानी म्यूजिक में है, तो ज्योग्राफी में आपके है, म्यूजिक में आपके है। एक सब्जेक्ट होता है टीडीपी जो government arts girls college Kota में है, इसमें है, जीपीईएम में है, साइकोलॉजी में है, इसके अलावा जो है आपके होम साइंस में है, होम साइंस में है। तो ये जो विषय है और डी एंड पी यानी ड्राइंग एंड पेंटिंग में है। ये जो विषय है इनमें आपके प्रैक्टिकल अलग है। सब सब्जेक्टों में प्रैक्टिकल का पैटर्न अलग हो सकता है। भूगोल में जैसे पचास नंबर का है, साइकोलॉजी में पचास का है, होम साइंस में पचास का है, लेकिन ड्राइंग एंड पेंटिंग, संगीत, जीपीएम और टीडीपी में ये जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो अलग है। इनमें पेपर जो है सौ नंबर का नहीं होता, इसमें सौ से कुछ कम का होता है। जो आपको सिलेबस जब मैं डिस्कस करूंगा अभी बहुत जल्दी, उसमें मैं आप लोगों के साथ पूरी चीज़ें साझा कर दूंगा और अच्छे से साझा कर दूंगा, तो जहां आपके जो डाउट होंगे इससे रिगार्डिंग वो आप लोग और दूर कर पाएंगे। मैंने पहले भी कहा बेटा कि आप लोग जो है यदि कोटा विश्वविद्यालय के छात्र छात्र या छात्राएं हैं तो आप इस चैनल के साथ बने रहें और अपना एक टेलीग्राम ग्रुप है DS Educator के नाम से, उसको आप लोग ज्वाइन कर लें, तो वहाँ से आपको जो रेगुलर अपडेट्स हैं वो मिल जाएंगी, इसमें कोई दो राय नहीं है। अब हम लोग बात करते हैं बीए सेकेंड ईयर और थर्ड ईयर की। देखिए, जिन सब्जेक्ट में फर्स्ट ईयर में प्रैक्टिकल है उनमें सेकेंड ईयर में भी है, लेकिन सेकेंड ईयर में एक सब्जेक्ट और जुड़ जाती है, वो है अर्थशास्त्र, यानी इकोनॉमिक्स में भी प्रैक्टिकल है। इकोनॉमिक्स में फर्स्ट ईयर में प्रैक्टिकल नहीं है, फर्स्ट ईयर में सिर्फ प्राइवेट Mid Term और असाइनमेंट है, प्रैक्टिकल हटा दिया है। और सेकेंड ईयर में इकोनॉमिक्स में आपके प्रैक्टिकल है। प्रैक्टिकल का मतलब आपकी फाइल बनेगी हंड्रेड परसेंट और कॉलेज के आपके, और ये प्राइवेट और रेगुलर सबके लिए है। एक विषय जो सबसे ज़्यादा, ये फाइनल में भी यही स्थिति है, तो BA second year third year का सेम ही पैटर्न है। जो फर्स्ट ईयर में जिनके प्रैक्टिकल था वो सेकंड ईयर में भी है, सिर्फ इकोनॉमिक्स एड ऑन हो जाता है, इनकी फाइल बनती है और रेगुलर प्राइवेट सबकी बनती है। एक चीज़ और मैं आपको बता दूं, जैसे होम साइंस में रेगुलर प्राइवेट सबके लिए होता है, इकोनॉमिक्स में रेगुलर प्राइवेट सबके लिए होता है। आ, कुछ सब्जेक्ट ऐसे हैं जिनको सिर्फ रेगुलर बच्चे ले सकते हैं, वो है साइकोलॉजी और ड्राइंग।
दो सब्जेक्ट ऐसी हैं कोटा यूनिवर्सिटी में, साइकोलॉजी और ड्राइंग एंड पेंटिंग। तो इन दो विषयों को आप में से यदि किसी को लेना है तो रेगुलर एडमिशन लेना पड़ेगा, प्राइवेट बच्चे इन दो सब्जेक्ट को नहीं ले सकते हैं। ये बहुत महत्वपूर्ण सी बात बन जाती है। अच्छा, समाजशास्त्र के बच्चे बहुत परेशान रहते हैं। समाजशास्त्र समाजशास्त्र की स्थिति मैं आप लोगों के साथ साझा कर देता हूँ। ख़ास तौर पे देखिए, समाजशास्त्र में फाइनल में प्रैक्टिकल होता है, बाकी में नहीं होता है, और फाइनल में सिर्फ रेगुलर बच्चों का होता है, रेगुलर का होता है। और इसमें भी जो रेगुलर बच्चों का होता है उनको कॉलेज में आकर के पता करना होता है कि किस टॉपिक पर फाइल बनानी है। तो इसके लिए आप लोग जो है अपने संबंधित टीचर से, जो भी, जैसे हमारे कॉलेज में लगभग चार लोग शायद फाइनल को पढ़ाते हैं, तो उन चारों ने अलग अलग टॉपिक दिए होंगे, नहीं दिए होंगे तो देंगे। प्राइवेट का नहीं होता है, प्राइवेट का नहीं होता है। तो ये बहुत महत्वपूर्ण सी बात है कि प्राइवेट में नहीं होता है तो किस विषय में प्रैक्टिकल होता है, किसमें नहीं होता है, आ, किसकी फ़ाइल कैसे बनती है। तो देखो, फ़ाइल बनाने के लिए आपको संबंधित टीचर से बात करनी ही पड़ेगी। आप प्राइवेट हो चाहे रेगुलर, आपको कॉलेज के संपर्क में आना पड़ेगा और वहाँ जा कर के आपको पता करना पड़ेगा। अब मैं थोड़ा सा बता दूँ कि अनिवार्य विषय का क्या स्थिति है। अनिवार्य विषय देखिए, जिन बच्चों के विषय अनिवार्य हैं इस साल फर्स्ट ईयर में, तो उनको हिंदी और इंग्लिश में से कोई एक आपको परीक्षा फॉर्म में भरना है। या तो आप हिंदी भरोगे या इंग्लिश भरोगे। फर्स्ट सेमेस्टर की बात मैं कर रहा हूँ, और ये अनिवार्य नहीं है, इसके मार्क्स जुड़ेंगे। ये पचास अंकों का होगा, पचास पचास के होंगे। जो फर्स्ट सेमेस्टर में हिंदी लेंगे वो सेकंड में इंग्लिश लेंगे, वाइस वर्सा ऑल्सो, जो फर्स्ट सेमेस्टर में इंग्लिश लेंगे वो सेकंड में हिंदी लेंगे। और इनमें आपको नंबर लाना ज़रूरी है। एक चीज़ और बहुत महत्वपूर्ण है, अब जो है आपको चालीस परसेंट लाना ज़रूरी है। पहले छत्तीस परसेंट पर पास हो जाते थे, अब इसके लिए आपको चालीस परसेंट लाने पड़ेंगे, अदरवाइज़ फेल हो जाओगे, ये ध्यान रहे। तो अब ये जो सिस्टम है, नया सिस्टम, इसके दरमियान आप लोगों को बहुत कुछ सीखना है। चूँकि पैटर्न बदला है यूनिवर्सिटी का, तो उसके अकॉर्डिंग आपको खुद को ढालना पड़ेगा। और डेफिनेटली जो भी डिटेल्स होंगी मैं आप लोग के साथ टाइम टू टाइम साझा करूँगा। Wishing you all the best to all of you, और good luck, thanks to all of you.